जय जगन्नाथ।
सर नमस्ते सर।
सुनाई दिया? जय जगन्नाथ।
यस सर, जय जगन्नाथ सर।
हाँ बताइए।
सर मैं कुछ बताऊँ अपने बारे में, इससे पहले मैं आपको शुक्रिया करना चाहूँगा ये प्लेटफॉर्म हम तक पहुँचाने के लिए, जिससे हम अपने आइडियाज़ पूरे नेशंस के साथ शेयर कर सकते हैं। सर मैं सैयद सादिक हुसैन हूँ। मैं अपने college Gandhi institute for technology Bhubaneswar की तरफ की एक टीम, हमारी टीम आर्कस को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। हमारे टीम के मेंबर्स हैं अंकित, अध्यक्षा, दीप्ति, अनीश एंड देवाशीष।
अच्छा, इस सेंटर पर टीमें बहुत से इनोवेटिव सॉल्यूशंस पर काम कर रही हैं।
Yes sir.
आप लोगों ने किन चीज़ों पर बल दिया है?
सर हमने mental health के ऊपर ध्यान दिया है, स्पेशली बच्चों के mental health के ऊपर, और हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट यही था कि
यानी यानी मेनली बच्चों की mental health पर।
Yes sir.
हाँ।
सर हमने इस mental health को, बच्चों के mental health को ट्रैक करके उसे analyse करके एक सब मतलब एक ऐसे रेटिंग बनाया है जिससे कि पेरेंट्स और डॉक्टर्स को पता चले कि बच्चे के mental health किस तरह है और कुछ बुरा होने से पहले ही उन्हें सूचना मिल जाए, जैसे कि वो सही कदम उठा पाएँ। सर।
आपने इसके लिए एआई वगैरह का तो उपयोग किया होगा, लेकिन क्या फिजिकली इस प्रकार से बच्चों से बातचीत, उनका कोई टेस्टिंग, ये सब किया है क्या?
सर हमारे जो एप्लीकेशन जो सॉल्यूशन रहेगा उसमें पेरेंट्स से भी कुछ कुछ सवालें पूछे जाएंगे, जैसे कि बच्चों के व्यवहार, खाने पीने के तरीके, खेलने के तरीके। सो इससे क्या होगा कि बच्चों के बारे में हमें और भी जानकारी मिलेगी, जिससे हम उनके बारे में पता कर सकते हैं कि वो कैसे हैं।
अच्छा, ये इतनी तीन बेटियां भी इसकी आपकी टीम में हैं, कोई बेटी कुछ बताना चाहेगी?
नमस्ते सर।
नमस्ते।
सर हम आ, ये जो हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट है इसको हम इस तरह से मतलब एक सॉल्यूशन लेके आए हैं, जैसे कि आ, ये एक हम एआई यूज़ कर रहे हैं इस मतलब ये जो एप्लीकेशन में, और इससे हम वो जो भी मतलब वो बच्चा होगा उसको हम मतलब वो हमारा एआई जो होगा उसको यूज़ करके हम एक सेफ्टी रेटिंग जनरेट कर रहे हैं एक से दस के बीच। तो अगर पाँच से पाँच से दस तक अगर हमारा वो रेटिंग जनरेट होता है तो हम बस पेरेंट्स को एक मतलब नोटिफिकेशन या फिर अलर्ट करेंगे कि आपका बच्चा मतलब कुछ मतलब कुछ तो मतलब उसका जो व्यवहार है उसमें कुछ तो है तो आप ज़रा ध्यान रखिए। अगर पाँच से कम है तो हम हमारे जो एप्लीकेशन रहेगा उसमें हम मेंटर सपोर्ट और जो एक्सपर्ट होते हैं वो पेरेंट्स को रिकमेंड करने वाले हैं कि आप मतलब अपने बच्चों को मतलब थोड़ा वो गाइड करेंगे। तो ये होने से मतलब काफ़ी वो पेरेंट्स को, उन बच्चों को और एक्सपर्ट्स को भी मतलब बहुत अच्छा एक ब्रिज बन जाएगी उन लोगों के बीच, तो वो उप, उपकृत होंगे इस चीज़ के बारे में।
बहुत बहुत बधाई हो, आपका ये प्रॉब्लम एरिया बहुत महत्वपूर्ण है। नौजवानों में mental health problems एक ऐसी समस्या बन गई है जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता।
जी सर।
शिक्षा मंत्रालय के भी ऐसी टीम्स के साथ काम करना बहुत ज़रूरी है और ये पता लगाना चाहिए कि हम ऐसी टेक्नोलॉजीज को अपने स्कूल और कॉलेज में कैसे प्रयोग कर सकते हैं। भारत को विकसित बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि भारत के नौजवानों का मानसिक विकास उतना ही मजबूत हो। मुझे ये जानकर भी बहुत खुशी हुई है कि आपने विकसित भारत के लिए अपने आइडिया शेयर किए हैं। आप जैसे स्टूडेंट्स के लिए सरकार ने भी माई गॉव पर एक विशेष पोर्टल बनाया है, मेरा युवा भारत, यानी माय भारत। माय भारत नाम से एक और संगठन का निर्माण हुआ है जो देश की युवा शक्ति को दिशा देने का काम कर रहा है। आप भी इसमें अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करवाएं।